नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों एक बार फिर से वैकेंसीज का अपडेट लेकर आए हैं और आज का यह अपडेट Icmr के द्वारा निकाला गया है, Icmr Chennai के द्वारा। दोस्तों यहाँ पर तीन लोकेशन से वैकेंसीज का अपडेट जारी हुआ है। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर ICMR NIE यानी कि national institute of epidemiology, ICMR NIRT national institute for research in tuberculosis and ICMR VCRC vector control research centre, तीन जगह से वैकेंसीज का नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तो हम एक एक करके तीनों नोटिफिकेशन को देखने वाले हैं। यदि आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लें और जो बेल आइकन का नोटिफिकेशन है उसको ऑल पर सेट कर लें, जिससे आए कोई भी अपडेट हो तो आप तक पहुंचती रहे। सबसे पहले हम देख लेते हैं नोटिफिकेशन आपका VCRC यानी कि ICMR VCRC vector control research centre के द्वारा जारी विज्ञापन। ये दोस्तों ये सभी वैकेंसी चेन्नई राज्य के द्वारा निकाली गई है। दोस्तों ये जो पोस्ट है ये परमानेंट रेगुलर वैकेंसी है और ऑल इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई करेंगे। अब देखते हैं पोस्ट की यहाँ पर कौन-कौन सी पोस्ट है जहाँ पर आप लोग अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों पोस्ट कोड आपका इस तरह से रहेगा T A. Name of the post की बात करेंगे टेक्निकल असिस्टेंट। अब टेक्निकल असिस्टेंट में बहुत सारी पोस्ट हैं जैसे कि लाइफ साइंस की है, तो हम आगे बढ़ चलते हैं। यदि किसी के पास में लाइफ साइंस का डिग्री है वो अप्लाई करेगा। आगे देखेंगे कंप्यूटर साइंस वाले अप्लाई करेंगे, यानी कि बीएससी इन कंप्यूटर साइंस है या फिर बैचलर डिग्री कंप्यूटर साइंस है वो अप्लाई करेंगे। नेक्स्ट पोस्ट दोस्तों टेक्निकल असिस्टेंट फिजियोथेरेपी, यहाँ पर देखेंगे टी ए फिजियो, ये आपका पोस्ट कोड रहेगा। वेतन की बात करेंगे लेवल सिक्स बयालीस सौ ग्रेड पे का वेतन है, पैंतीस चार सौ से आपका स्टार्ट रहेगा। लास्ट सैलरी एक लाख बारह हज़ार चार सौ रहेगा। परमानेंट वैकेंसी एक पोस्ट है, ओबीसी के रिजर्वेशन सीट है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन यहाँ पर देखेंगे बैचलर डिग्री इन फिजियोथेरेपी का होना चाहिए, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं लगाना है, संबंधित का आपको रजिस्ट्रेशन बस लगाना होगा, आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट तीस साल है और अकॉर्डिंग टू रिजर्वेशन आपको छूट भी मिल जाएगी। अगला पोस्ट देखेंगे यहाँ पर जैसे कि टी ए केम यानी कि केमिस्ट्री की पोस्ट है, यदि आप बैचलर डिग्री इन केमिस्ट्री से आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, आगे देखेंगे सोशोलॉजी सोशल वर्क की है और आगे बढ़ चलते हैं हम, ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की पोस्ट है, सिविल इंजीनियरिंग की पोस्ट है। यहाँ पर अदर डिपार्टमेंट की भी पोस्ट यहाँ पर निकाली गई है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स की है। और यहाँ पर देखेंगे दोस्तों पोस्ट कोड टेक एमएलटी यानी कि मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी की पोस्ट है। यहाँ पर पे लेवल टू उन्नीस हज़ार नौ सौ से लेके तिरसठ हज़ार दो सौ का आपका वेतन रहेगा, यानी कि बीस हज़ार से सैलरी आपकी स्टार्ट रहेगी और तिरसठ हज़ार दो सौ तक आपकी सैलरी रहेगी। अट्ठाईस पोस्ट हैं दोस्तों यहाँ पर और कैटेगरी में भी डिवाइड किया गया है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे ट्वेल्थ प्लस डीएमएलटी होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी आपको एक्सपीरियंस नहीं लगाना है, ना ही यहाँ पर बैचलर डिग्री लगाना है, केवल यहाँ पर ट्वेल्थ प्लस डीएमएलटी वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। एज लिमिट की बात करेंगे अट्ठाईस साल एज लिमिट रखी गई है और अकॉर्डिंग टू रिजर्वेशन आपको छूट मिल जाएगी। आगे बात करते हैं दोस्तों टेक आर एंड ए सी यानी कि रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग, तो यहाँ पर आईटीआई वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। प्लम्बर की पोस्ट है।
और अगला पोस्ट है दोस्तों लैब अटेंडेंट की पोस्ट है, यहाँ पर देखेंगे उन्नीस पोस्ट हैं, कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पे लेवल फर्स्ट की, यानी कि पे लेवल फर्स्ट का सैलरी रहेगा अठारह हज़ार से सैलरी स्टार्ट है, छप्पन हज़ार नौ सौ लास्ट रहेगी। यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें, टेंथ पास होना चाहिए मिनिमम, पचास परसेंट मार्क्स से पास होना चाहिए। प्लस यहाँ पर दोस्तों लिखा है एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस होना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्थान से, गवर्नमेंट का हो या अप्रूव्ड हो, रजिस्टर्ड लैब का हो, एक साल का एक्सपीरियंस आपको लगाना होगा। यदि आपके पास में रजिस्टर्ड लैब यानी कि लैब का जो लैब है वो रजिस्टर्ड है, ठीक है, या फिर गवर्नमेंट है, मान्यता प्राप्त संस्थान से, उसका एक साल का एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट यहाँ पर कम है, पच्चीस साल है और अकॉर्डिंग टू रिजर्वेशन सभी को छूट मिलेगी, S C S T O B C P W B D candidates को। और आगे बढ़ चलते हैं, यहाँ पर अदर डिपार्टमेंट की ये पोस्ट आ गई, कैटरिंग हॉस्पिटैलिटी की है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, ठीक दोस्तों ये पोस्ट हैं। और बात करते हैं आवेदन की। दोस्तों आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, वीडियो के लास्ट में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की दोस्तों लास्ट डेट है आठ नवंबर दो हज़ार तेईस। बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की, तो आपको दोस्तों जनरल और ओबीसी के लिए तीन सौ रुपये आपको एग्जाम फीस देना होगा और S C S T and P W B D और ex serviceman and women candidates को कोई भी एग्ज़ाम फीस नहीं देना है, इस एग्ज़ाम से उनको छूट दी गई है। ठीक दोस्तों, तो यहाँ पर आपका रिटन टेस्ट भी होगा और रिटन टेस्ट का जो स्कीम ऑफ टेस्ट है वो इस तरह से यहाँ पर डिवाइड किया गया है। जैसे कि टेक्निकल असिस्टेंट पोस्ट कोड आप देखेंगे तो आप इस कैटेगरी में आएंगे, यहाँ पर देखेंगे ये आपका रिलेवेंट सब्जेक्ट का रहेगा साठ नंबर का, general intelligence ten, general awareness ten number का, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यहाँ पर दस नंबर का और इंग्लिश आपका दस नंबर का। इस प्रकार से सौ नंबर का आपका पेपर होगा, सौ क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे यहाँ पर और नब्बे मिनट का आपको टाइम दिया जाएगा, यानी कि डेढ़ घंटे का आपको टाइम मिलेगा पेपर करने का। अगला है टेक्नीशियन फर्स्ट के लिए इस तरह से है और लेबोरेटरी अटेंड का अटेंडेंट का स्कीम इस तरह से यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देख लें। और पहले आपको रिटन टेस्ट, उसके बाद स्किल टेस्ट भी आपको देना होगा और फिर आपको ज्वाइनिंग दे दी जाएगी। ठीक दोस्तों, तो फर्स्ट ये वैकेंसीज का नोटिफिकेशन था। सेकंड हम देखते हैं N I R T, National Institute for Research and Tuberculosis द्वारा वैकेंसीज का अपडेट निकला है। देख सकते हैं यहाँ पर पोस्ट, पोस्ट की बात करते हैं, यहाँ पर देखेंगे टेक्निकल असिस्टेंट ग्रुप बी की पोस्ट है, यहाँ पर साठ पोस्ट हैं। वेतन यहाँ पर वेतन पे लेवल सिक्स बयालीस सौ ग्रेड पे का वेतन है। लेबोरेटरी अटेंडेंट ग्रुप सी की पोस्ट है, पे लेवल फर्स्ट अठारह, मतलब स्टार्टिंग का सैलरी अठारह हज़ार से आपकी सैलरी स्टार्टिंग रहेगी। ठीक है, तेरह पोस्ट हैं, कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। अब देख लेते हैं थोड़ा सा यहाँ पर डिटेल में, क्योंकि यहाँ पर लिखा है कि टेक्निकल, टेक्निकल असिस्टेंट, तो यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट में बहुत सारी पोस्ट शामिल की गई हैं। एक बार फिर से देखेंगे आप यहाँ पर, जैसे कि name of the post technical assistant, यहाँ पर देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ पोस्ट, यानी कि पोस्ट को यहाँ पर क्लासिफिकेशन फिर से किया गया है। यहाँ पर नॉन मिनिस्ट्रियल की पोस्ट रखी गई है। अब देखेंगे यहाँ पर पोस्ट कोड चेंज होता जाएगा, जैसे कि पोस्ट कोड टी ए डैश जीरो वन, यहाँ पर discipline microbiology, biotechnology, medical lab technology. इसकी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन रखी गई है यहाँ पर लिखा है first class three years bachelor degree होनी चाहिए माइक्रोबायोलॉजी से, बायोटेक्नोलॉजी से या फिर मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी से, यानी कि यहाँ पर B S C M L T या फिर बी एम एल टी वाले कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे। तेईस पोस्ट हैं इन सभी के लिए और कैटेगरी में भी डिवाइड किया गया है। आगे बढ़ेंगे, बायोकेमिस्ट्री की पोस्ट है यहाँ पर टी ए आपका डैश जीरो टू। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर भी ये फार्मेकोलॉजी के लिए पोस्ट है, फार्मेकोलॉजी वाले यहाँ पर अप्लाई करेंगे, बैचलर डिग्री होनी चाहिए। प्लस यहाँ पर लिखा है मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी, यानी कि बी एम एल टी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर चार पोस्ट हैं। आगे बढ़ते हैं बायो इन्फॉर्मेटिक्स, तो यहाँ पर दोस्तों लिखा है बैचलर डिग्री यानी कि फर्स्ट क्लास इंजीनियरिंग वाले बायो इन्फॉर्मेटिक्स बायोटेक्नोलॉजी वाले अप्लाई करेंगे। ठीक, तो इस तरह से यहाँ पर पोस्ट को डिवाइड किया गया है। स्टैटिक्स में देखेंगे और यहाँ पर कोई भी डी एम एल टी या फिर मेडिकल फील्ड की वैकेंसी यहाँ पर नहीं दिख रही है। आगे बढ़ चलते हैं हम, यहाँ पर देखेंगे फार्मेसी टी ए डैश इलेवन, यहाँ पर लिखा first class bachelor degree in pharmacy, यानी कि बैचलर डिग्री फार्मेसी में होनी चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर साइकोलॉजी के पोस्ट है। और आगे बढ़ते हैं दोस्तों, एक्सरे की पोस्ट है यहाँ पर, यहाँ पर भी बैचलर डिग्री इन रेडियोग्राफी या फिर मेडिकल टेक्नोलॉजी एक्सरे से होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। दो पोस्ट यहाँ पर भी निकाली गई है। अब बात करते हैं दोस्तों लेबोरेटरी असिस्टेंट की, ये बात हो गई अभी टेक्निकल असिस्टेंट की, अब बात करेंगे लेबोरेटरी अटेंडेंट की। तो यहाँ पर देखेंगे लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए टेंथ पास होना चाहिए, पचास परसेंट मार्क्स से पास होना चाहिए और एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, मान्यता प्राप्त संस्थान से अप्रूव्ड होना चाहिए, रजिस्टर्ड लैब। बारह पोस्ट हैं, ये प्लम्बर की है तो यहाँ पर आईटीआई वाले अप्लाई करेंगे। ठीक, तो इस तरह से यहाँ पर भी वैकेंसीज का अपडेट निकला है। सेम यहाँ पर भी है कि तीन सौ रुपये आपको जनरल और ओबीसी कैंडिडेट्स को देने होंगे और S T, S C, P W B D, ex serviceman and women candidates को इस एग्जाम से उनको छूट मिली है। देख सकते हैं एग्जाम्प्टेड फ्रॉम एप्लीकेशन फीस। ठीक, और यहाँ पर भी आपका एग्जाम का जो पैटर्न है वो इस तरह से है। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए इस तरह से रखा गया, लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए इस तरह से है। और यहाँ पर भी आपका रिटन टेस्ट होगा और यहाँ पर जॉब जो एग्जाम सिटीज हैं आपके चेन्नई एंड पौंडीचेरी, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है और लिखा है ऑल इंडिया कैंडिडेट्स यहाँ पर अप्लाई करेंगे और एज रिलैक्सेशन में भी आपको छूट मिल जाएगी यदि आप लोग एलिजिबल हैं। तीसरा नोटिफिकेशन है एन आई ई, ठीक, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एपिडेमियोलॉजी। दोस्तों ये सभी वैकेंसी आपकी चेन्नई में है। चेन्नई की जो शहर है, जैसे कि देख सकते हैं एन आई ई कहाँ पर लोकेटेड है, आया पक्कम, ठीक है, जैसे कि और ये सभी अपनी अपनी जगह लोकेटेड है, तो वहाँ पर आपकी वैकेंसीज का लोकेशन रहेगा, जॉब का लोकेशन रहेगा। ठीक, एक बार फिर से देख लेते हैं ICMR NIE यानी कि इंस्टीट्यूट ऑफ एपिडेमियोलॉजी।
पोस्ट की बात करते हैं यहाँ पर, तो सबसे पहले यहाँ बैचलर डिग्री वाले हैं, ये नेटवर्किंग की पोस्ट है, प्रोग्रामिंग की है, लेबोरेटरी यहाँ पर देखेंगे T A L T A lab, ये आपका post code, technical assistant laboratory, यहाँ पर बैचलर डिग्री होना चाहिए, मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी से आप अप्लाई करेंगे, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। पांच पोस्ट हैं, माइक्रोबायोलॉजी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। रिसर्च मैनेजमेंट की कम्युनिकेशन है और आगे बढ़ चलते सोशल पब्लिक हेल्थ की है और इंजीनियरिंग फील्ड की, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ वही पोस्ट थी। और देखेंगे यहाँ पर लेबोरेटरी अटेंडेंट के लिए तो ये पोस्ट है, दो पोस्ट है यहाँ पर, टेंथ होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट पासिंग मार्क्स होना चाहिए और एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस रजिस्टर्ड लैब से होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एयर कंडीशनिंग की लैब है तो आईटीआई वाले अप्लाई करेंगे, प्लम्बर की है और जनरल, यहाँ पर भी लेबोरेटरी अटेंडेंट जनरल में आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, टेंथ पास फिफ्टी परसेंट मार्क्स से पास होना चाहिए और लिखा है। और government recognise approved registered lab से एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, आप अप्लाई कर सकते हैं। और अथवा में लिखा है कि आईटीआई वाले भी इस पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं, दस पोस्ट यहाँ पर हैं, ठीक। और यहाँ पर भी आप सभी का रिटन टेस्ट होगा। बात करते हैं दोस्तों आवेदन की कि आप आवेदन कैसे करेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे ये I C M R N I E, I C M R N I R T और I C M R V C R C तीनों जगह का आप एक साथ में यहाँ पर अपना एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे रजिस्टर्ड, रजिस्टर पर जाकर आपको अपना आवेदन को फिल करना है। अलग अलग सेपरेट वाइज भी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जैसे कि I C M R N I E, ठीक। यहाँ पर देखेंगे आप, इसके बाद में आपको यहाँ पर देखेंगे लेटेस्ट एंड अपकमिंग इवेंट्स, यहाँ पर देखेंगे कैरियर्स, और कैरियर्स पे आपको जाना है। यहाँ पर देखेंगे online application for the post of technical assistant and laboratory attendant. जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपका एक नया पेज ओपन होता है ये, ठीक है। तो ये आपका नया पेज ओपन हो जाएगा और यहीं से आप रजिस्टर करके अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। और बात करते हैं दोस्तों लास्ट डेट की, तो यहाँ पर देखेंगे दोस्तों ये I C M R N I E यानी कि एपिडेमियोलॉजी से ये एक बार फिर से इन्होंने लास्ट डेट मेंशन की है। अठारह अक्टूबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, आठ नवंबर लास्ट डेट है। थर्ड वीक आपके नवंबर के थर्ड वीक में आपके एडमिट कार्ड स्टार्ट डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे और फोर्थ वीक में यानी कि नवंबर के लास्ट वीक में आपके एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। और यहाँ पर देखेंगे एक बार फिर से ये कहाँ, ये एन आई ई का था और यहाँ पर देखेंगे एन आई आर टी का, ठीक। जैसे कि सेम यहाँ पर भी लिखा है अठारह अक्टूबर से स्टार्ट हो चुके हैं, आठ नवंबर लास्ट डेट है। और आपके जो एडमिट कार्ड है will be intimated और कंप्यूटर बेस्ड है will be intimated, ठीक है। तो सेम यहाँ पर आपके नवंबर के लास्ट वीक में आपके एग्जाम कंडक्ट हो सकते हैं, ठीक दोस्तों। और इन सभी के लिंक आपको हमारे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एक बार फिर से आ-, आपसे रिक्वेस्ट है कि इन नोटिफिकेशन को आप डाउनलोड करके एक बार आप केयरफुली रीड करें और इसके बाद यदि आप एलिजिबल हों और इंटरेस्टेड हों तो आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, ठीक दोस्तों। तो ये अपडेट और मिलते हैं अगली वीडियो में अगले अपडेट के साथ।